इसमें से कब बाघ या शेर निकल जाएगा कोई भरोसा नहीं है भाई, बहुत डेंजर रोड है यार। कैंपिंग क्या CP bro, what's going on?
भाई खाना बना रहे खाना।
क्या बात है। ये असम का लोकल मार्केट ना। भाई साहब रेत का बवंडर है रे बाबा, रेत का बवंडर, जान दे मेरे को यार। फर्स्ट टाइम कैंपिंग हुआ है टेंट के सामने और खुद के हाथ से बनाया हुआ खाना, इसका खाने का बात ही अलग है भाई, मजा।
मजा आ गया।
Hello everyone, this is Navneet and welcome back to my YouTube channel ns vlogs 21। तो दोस्तों आज है इस ट्रिप का छठा दिन और आज है डेट 6 दिसंबर 2023, यानी कि 6 दिन हम लोग का ये ऑल इंडिया ट्रिप का हो गया है पूरा। और अभी हम लोग नॉर्थ ईस्ट में इंटर करने ही वाले हैं। फिलहाल अभी हम लोग हैं हासीमारा वेस्ट बंगाल के अंदर और अभी हम लोग यहाँ पर रुके हुए हैं। देखिए एक गुरुद्वारा देख सकते हैं, हासीमारा का गुरुद्वारा। और इधर अपने सभी भाई लोग रेडी हो गए हैं। यहाँ पर अपनी बाइक भी फुल्ली टाइगर रेडी हो गई है, रेडी है, सारा सामान लोड हो गया है। इधर गोपाल जी है, देख सकते हैं फुल्ली रेडी हो गए हैं।
हेलो गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एनएस भाई के ब्लॉग में।
और देखिए राइडिंग जैकेट लग लिए हैं तो काफ़ी यूनिक लग रहा है और राइडर वाला फील आ रहा है।
थोड़ा सा अच्छा फील कर रहा है।
और इधर देखिए स्प्लेंडर से ही जाने वाले हैं अरुणाचल तवांग। इधर एसी भी भाई हैं।
हाँ, इस सामान इसको अपन डाल दिए अपने चेतक के ऊपर और नवनीत भाई भी रेडी है, चलने वाले हैं तवांग की ओर। और आज का जो जर्नी है ना भाई, करीब 200 किलोमीटर का होने वाला है। करते हैं ना प्रोमिस?
यस, देखते हैं अगर पॉसिबल हो तो। बाकी भाई लोग हम लोग रास्ते में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए जा रहे हैं ना।
हाँ बहुत ज़्यादा।
और कल रात को हम लोग यहाँ पर गुरुद्वारा में ही रुके, यहीं पे खाना पीना हर चीज़ का प्रबंध था। और यहाँ पर अभी भंडारा लंगर भी चल रहा है, देख सकते हैं लोग खा भी रहे हैं। लोग देखा होगा जिसमें मैंने आपको दिखाया भी होगा। तो चलिए गाइस चलते सीधा motovlog मोड में मिलते हैं आपसे और उसके बाद यहाँ से जर्नी को स्टार्ट करते हैं। Let's go. ये देखिए गाइस, तो गाइस ये जो आपने देखा एरो फाइटर प्लेन था, क्योंकि अभी बगल में ही एयर डिफेंस का वो बेस कैंप है, इंडियन आर्मी का एयरफोर्स का बेस कैंप है। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ हर आधे घंटे पे एक प्लेन एरो जेट इधर से जाती है पूरे आसमान में गूंजते हुए। चलिए आइए।
आप तो कैसे नहीं बैठते?
Many, many minutes later.
जैसा कि आपने अभी मैंने आपको प्लेन दिखाया था स्टार्टिंग में एयरफोर्स का, वो यहीं पे है, देख सकते हैं सामने। और ये नो फ्लाई जोन है, देखिए चार दीवारी जो है ना, देख रहे हो ना, ये है एयरबेस। और यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है चेतावनी, घुसपैठियों को गोली मार दी जाएगी। अभी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, घुसेंगे तो आपको गोली मार दी जाएगी डायरेक्ट। ये देखिए घुसपैठियों को गोली मार दी जाएगी। बेस कैंप है, अड्डा है इंडियन आर्मी का।
और भाई लोग इंडियन आर्मी बहुत स्ट्रांग है अपनी। तो और गाइस हम लोग निकल गए हासीमारा को बाय बाय कहते हुए आगे की तरफ। अब चाइना का जो बॉर्डर है वो पास में ही है, तो आप समझ सकते हो चाइना और इंडिया का रिलेशन तो जानते हो कैसा है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी लड़ाई हो सकता है, छिड़ सकता है, इसलिए यहाँ पर हमेशा तैनात रहते हैं। और मैं देख रहा था कि हर आधे घंटे के अंदर एक फाइटर जेट आसमान में पूरा चक्कर लगा रहा था, राउंड लगा रहा था। और मुझे लगता है कि राउंड इसलिए लगा रहा था क्योंकि लगना चाहिए कि हाँ इंडियन एयरफोर्स एकदम एक्टिव है और पूरे जोश के साथ है एनी टाइम। तो इसलिए जो है बॉर्डर के पास मैं देख रहा हूँ, जहाँ पे हम लोग स्टे किए थे ना गुरुद्वारा में, जिस गुरुद्वारा में, वहाँ पर पूरा आसमान में एकदम चारों तरफ एरोप्लेन, फाइटर जेट, हेलीकॉप्टर तक मैंने देखा। वो जो इंडियन एयरफोर्स सुबह से ही देख रहा हूँ ये चक्कर लगा रहा है इंडियन एयरफोर्स, या फिर पता नहीं कोई और भी रीज़न हो सकता है, कोई स्पेशल ट्रेनिंग चल रही होगी मे बी। खैर छोड़ो, अभी हम निकल रहे हैं यहाँ से तवांग के लिए। मतलब डेस्टिनेशन तो अपना तवांग है, लेकिन हम कहीं पे रुक सकते हैं। देखो ट्रक वालों का लाइफस्टाइल भाई, गजब का लाइफस्टाइल है। ट्रक वाले तो भाई रास्ते में खाना बनाते हैं, खाते हैं और जाते हैं। और एक ट्रक का व्लॉग चैनल भी है, ट्रक जैसे ट्रक पे वो वीडियो डालते हैं, खाना बना के खाते हैं, चिकन वगैरह मटन वगैरह भी बनाते हैं, उनका बहुत व्यू भी जाता है। शायद मुझे नाम उनका पता नहीं है, लेकिन अब घनघोर जंगल देख रहे हो, इसमें कहीं से कोई भरोसा नहीं है कि कब यहाँ से टाइगर या बाघ या फिर लायन कुछ भी आ सकता है। वो जो गुरुद्वारा के अंदर जो बाबा जी थे वो बता रहे थे कि ऐसे ही कुछ दिन पहले कुछ राइडर्स लोग इधर से गुजर रहे थे, बाइकर्स लोग, तो उनको रास्ते में लायन दिख गया रात को, तो लास्ट में वो लोग गुरुद्वारा में स्टे किए थे, वो बता रहे थे। गुवाहाटी यहाँ से 330 किलोमीटर है और देखो पहाड़ भी दिख रहा है और घनघोर जंगल है भाई अंदर में बहुत, और जानवर सब भी थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, विल्डबीस्ट टाइप का कुछ है जो जंगली भैंस होता है। और रेंजर्स जो होता है ना, पुलिस जो डिफेंस की क्या बोलते हैं उसको, और जंगल को क्या बोलते हैं, फॉरेस्ट पुलिस, फॉरेस्ट वाला, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो होते हैं डिफेंस वाले, वो लोग भी एकदम चौकन्ना रहते हैं, एनी टाइम घूमते रहते हैं, देख रहा हूँ। <coughs> भाई साहब रेत का बवंडर है रे बाबा, रेत का बवंडर, जान दे मेरे को यार। <coughs> इतना बड़ा सा ट्रक, हाँ इधर से खाली। ट्रक के पीछे जाने का मतलब समझ रहे हो, पूरा धूल से एकदम भर जाओ पूरा शरीर। हमने राइडिंग जैकेट पहना रखा है, अगर राइडिंग जैकेट ना होती तो सोचो क्या हालत होती हमारी। ऐसा जंगल मैं टीवी में देखता था, वही सेम जंगल वाली फीलिंग आ रही है भाई। पहाड़ तो मैंने बहुत सारा देखा, लेकिन जंगल मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ। देख रहे हो इसका नंबर प्लेट रेड कलर का है और उस पर लिखा गया है BP 2A, ऐसा कुछ नंबर है, इंटरनेशनल नंबर है। इंडिया के अंदर भी अरे भाई भूटान का गाड़ी है, देख सकते हैं भूटान का गाड़ी है। और फर्स्ट टाइम मैं कल भी मैं देख रहा हूँ इस रास्ते से काफ़ी भूटान की गाड़ियाँ चल रही है, क्योंकि भूटान का बॉर्डर यहाँ से पास में ही है और जो आयात निर्यात का जो सामान है वो सब इसी ट्रक के थ्रू हो रहा है। इसका नंबर बहुत यूनिक है, रेड कलर है, रेड कलर पे लगा हुआ है। ओ भाई क्या जंगल है यार, भाई साहब सही में बहुत डेंजरस है यार, दिल दहला देने वाली जंगल। देखिए क्या खतरनाक है यार, दोनों साइड में एकदम घनघोर जंगल है और बीच में नेशनल हाईवे, और इसमें जा रहा है अपने टाइगर। श्री रामपुर यहाँ से है 50 किलोमीटर। के हाथ से बनाया हुआ खाना, इसका खाने का बात ही अलग है भाई। इसमें से कब बाघ या शेर निकल जाएगा कोई भरोसा नहीं है भाई, बहुत डेंजर रोड है यार। जंगली जानवर दिखना स्टार्ट है भाई, बंदर से स्टार्ट हो गया है। गुवाहाटी 302 और 312 किलोमीटर, मतलब यहाँ पे तो अगर बंदर है तो ऑलमोस्ट सभी जानवर भी हो सकते हैं, देखने को मिल सकते हैं भाई। मुझे तो थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा है, कहीं रोक भी नहीं रहा हूँ, कब क्या पता कब जानवर निकल जाए। ये देखो जंगली कुत्ता, जंगली कुत्ता। यहाँ पे हमें दिख गए हमारे राइडर की मंडली चाय के बागानों में। चलिए चलिए बोल रहा है तो चलिए चलिए कर देते हैं। बाकी देखो भाई साहब, अब यहाँ से असम टी देखने को मिलेगा। इससे पहले था बंगाल का चाय, अब असम का चाय देखने को मिलेगा। मुझे लगता है ये बीच बीच में किस चीज़ का पेड़ डाला गया, अगर आप लोग लोकल हो तो बताओ कमेंट करके। ये जो आप बीच बीच में देख रहे हो चाय के पेड़ के बीच में जो पेड़ है, ये किस चीज़ का पेड़ है, please comment down below. Assam side से देख रहे हो या बंगाल साइड से, किधर से भी देख रहे हो तो प्लीज़ कमेंट करना भाई लोग। तो भाई साहब देख रहे हो कितने ज़्यादा राइडर जा रहे हैं भाई, सिर्फ राइडर्स ही जा रहे हैं यार। हिमालयन बुलेट यही सब दिख रहा है भाई। लगभग 10 राइडर अभी गुजरा होगा मैक्सिमम, कम से कम कहूँ तो 10 राइडर गया है इसी रास्ते से। अभी हम लोग हैं वेस्ट बंगाल और असम के लास्ट टोल प्लाजा पे।
Many, many minutes later.
भाई साहब देखो मैं कहाँ आ गया हूँ, असम के गांव में। यस,
काम से नहीं, यहाँ पे नहीं आता है।
ये जानवर उनवर नहीं ना आता है?
और भाई लोग हैं ना हेल्प करने के लिए। आपका घर तो इसी गांव में है ना?
हाँ, मेरा घर तो इधर ही है, पास में।
अब ये दो घर है।
Welcome to Assam.
Thank you.
देखिए लोकल मार्केट में शॉपिंग चल रहा है अभी, है ना?
पत्ता प्लेट खरीदने आए थे खाना बनाने के लिए।
क्या खरीदे हैं दिखाइए ना।
पत्ता
क्या क्या लेना पड़ रहा है। ये असम का लोकल मार्केट ना। यार रात के इधर जंगल है, अब जंगल के अंदर कैसे लगेगा टेंट? देख रहे हो इधर पूरा जंगल है भाई, इधर सब टेंट लगा रहा है यहाँ पे ओपन में, फर्स्ट टाइम यार, पता नहीं क्या होगा। अरे भाई इधर ओ पूछे नहीं, उधर से कोई जानवर नहीं ना आएगा इधर?
नहीं आएगा जानवर,
उधर जो खाली जगह है
हम अच्छे से पता कर लिए। और भाई लोग कह रहे हैं कि कोई जानवर यहाँ नहीं आता। हम पीछे भी पता किए थे, ठीक है ना, कि यहाँ पे कोई जानवर नहीं आता है,
जानवर नहीं है, नहीं है, उधर भी नहीं है।
उस साइड में, वो पीछे नहीं है ना।
नहीं आता है।
दोस्तों अभी रात के बज गए हैं 6 रात के इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के फर्स्ट स्टेट के अंदर इंटर कर गए हैं असम के अंदर। और देखिए यहाँ पर पूरा अपनी उधर टाइगर लगी हुई है, एक प्रॉपर्टी यहाँ पर दिखा है तो यहाँ पर कर रहे हैं। और सीपी भाई भी इधर टेंट ऑलमोस्ट लगा भी लिए हैं। क्या सीपी ब्रो?
हाँ
टेंट लगा
अच्छा चलो,
ये भी चलेगा। अलग एडवेंचर कर रहे हैं। और यहाँ के कुछ गांव के लोग हैं, उनके मदद से हम लोगों ने पानी लाए हैं घर से।
पीने पानी वगैरह लिया था।
मज़ा आ रहा है <laughs> कुछ भी कहो। यहाँ पे देखिए सारा सामान भी आ गया है राशन का, चावल दाल जो भी है। और ये लोग यहाँ से हैं। आप लोग का घर यहीं से है? क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मैथ्यू हेम्ब्रम।
अच्छा, और देखिए इधर है सर, आपका नाम?
Alpha to do.
अच्छा, तो आप लोग यहीं से है ना, लोकल एकदम?
हाँ, यही घर है।
चलिए ये इनके ही मतलब फैमिली से हैं पूरा।
तो कौन वाला घर है? ये वाला इधर जो है इधर वाला इधर वाला
उधर उधर उस साइड सामने जस्ट है गांव।
भैया का पूरा सपोर्ट रहा।
भाई का पूरा सपोर्ट है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का।
उधर वाला
कोकराझार डिस्ट्रिक्ट। क्या सीपी ब्रो खाना ही बनाएगा क्या?
खाना बनेगा ना अभी, जल्दी से खाना बनाना पड़ेगा, भूख बहुत जोर से लगा है भाई। और इससे पहले ना राशन खरीद के लाना पड़ेगा मार्केट में।
क्या हो रहा है ब्रो?
मेरे साथ भी बहुत बड़ा पंगा हुआ है।
क्या हो गया?
गैस सिलेंडर में जखन थे तिल्ली मारे, नीचा से आग फेंक दी दिया था। अब हम लोग को समझ में नहीं आ रहा था अब क्या करें।
दाल फेंक दिया।
क्या
तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे हो रहा है फुल कैंपिंग। क्या CP bro, what's going on?
भाई खाना बना रहे खाना।
क्या बात है। और ये आ गया है सिस्टम, ब्रेड भी ले लिया है, ठीक है ना, कल चाय के लिए।
अच्छा रहेगा।
हाँ?
चाय के लिए हम दूध भी ले लिए हैं, चाय पत्ती चीनी सब ले लिए।
तो हम इसलिए हम सोचे कि ब्रेड ले लेते हैं।
अच्छा किया, बहुत जरूरी था।
देखिए भाई लोग, आज हम लोग का घर यहीं पे है। कहाँ है आपका घर?
मेरा घर है आसाम।
असम के वादियों में।
हाँ आ गया ना। ठीक। हम लोग घूम रहे हैं ऑल इंडिया टूरिस्ट।
तो फाइनली हो गया है खाना रेडी और यहाँ पर अब सर्व होने वाला है। कुकर से सीटी निकल रही है। देखिए चावल बना है बिहार से के हाथ से बनाया हुआ खाना, इसका खाने का बात ही अलग है भाई। लाइफ का फर्स्ट कैंपिंग का आ गया है फर्स्ट फूड और हम जा रहे हैं अभी खाने के लिए। लेट्स, क्या बात, मजा इंटू 100 है। इसी बात पे मजा और पाना है तो क्या करना है।
लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो।
<clears throat> तो गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में और बहुत अमेजिंग वीडियोस आपको देखने को मिलेगी इस नॉर्थ ईस्ट जर्नी में। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।